लोकसभा चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन के बाद शरद पवार की नेतृत्व वाली NCP का जोश हाई है। यही वजह है कि पार्टी ने संकेत दिया है कि लोकसभा चुनाव में भले ही कम सीटों पर मान गए थे, लेकिन विधानसभा में महाविकास अघाड़ी गठबंधन की पार्टियों के बीच कम सीटों पर सहमत नहीं होगी। NCP, एसपी या एसपी से शरद पवार से संदर्भ है, ने ऐसे संकेत दे दिए हैं। और शरद पवार ने शुक्रवार को पुणे में पार्टी की दो बैठकों में भी हिस्सा लिया है। एक बैठक में पार्टी के पदाधिकारी थे, दूसरी बैठक में नवनिर्वाचित सांसद और विधायक थे। पहली बैठक में शामिल हुए पुणे NCP के प्रमुख प्रशांत जगताप ने कहा कि शरद पवार ने सभी को बता दिया है कि पार्टी ने लोकसभा चुनाव में कम सीटों पर इसलिए चुनाव लड़ा ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि शिवसेना और Congress के साथ गठबंधन बरकरार है, यानी महाविकास अघाड़ी में सब कुछ ठीक है। जगताप ने कहा कि उन्होंने, यानी शरद पवार ने यह संकेत दिया कि विधानसभा चुनाव में तस्वीर अलग होगी। जगताप ने बताया कि NCP प्रमुख ने पुणे, बारामती, मावल, शिरूर लोकसभा क्षेत्रों की विधानसभा सीटों की स्थिति की भी समीक्षा की है। दूसरी बैठक में शामिल पार्टी के एक नेता कहते हैं कि शरद पवार ने सांसदों, विधायकों से विधानसभा चुनाव के लिए तैयार रहने को कहा है। हालांकि राज्य NCP प्रमुख जयंत पाटिल ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पार्टी ने अभी तक ये तय नहीं किया है कि वो एमवीए सीट बंटवारे की बातचीत के दौरान कितनी सीटें मांगेगी। उन्होंने ये भी कहा कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन में कोई बड़ा भाई, कोई छोटा भाई नहीं है, सभी बराबर हैं। बारामती विधानसभा सीट से उम्मीदवारों की बारे में जब उम्मीदवारों की पूछताछ हुई तो उन्होंने कहा कि बारामती से कौन चुनाव लड़ेगा इसका फैसला शरद पवार करेंगे। आपको बता दें, अभी बारामती सीट से NCP प्रमुख ajit pawar विधायक हैं। लोकसभा NCP प्रमुख यानी जो महायुति में जुड़े हुए NCP है उसका लोकसभा चुनाव की तरफ विधानसभा चुनाव में भी बारामती सीट पर ही सबकी निगाहें होंगी। देशमुख ने यह भी दावा किया कि लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद ajit pawar के नेतृत्व वाली NCP के विधायकों में काफी घबराहट भी है और उनमें से कुछ तो शरद पवार के जो NCP के नेता हैं उनसे फोन पर बात भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि देखते हैं कि उनके साथ क्या किया जाना है। आपको ये भी बता दें कि लोकसभा चुनाव में महाविकास अघाड़ी गठबंधन के तहत NCP ने 10 सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिसमें से कि वो 8 सीटें जीत गई थी। वहीं ajit pawar के नेतृत्व वाली गुट ने 4 सीटों पर चुनाव लड़कर मात्र एक सीटों पर जीत हासिल की थी। Maharashtra की राजनीति में फिर एक बार भूकंप आने जैसी आशंका है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में 10 सीटों पर चुनाव लड़कर 8 सीटें जीतने वाली शरद पवार की पार्टी के हौसले बुलंद हैं, नेताओं के हौसले बुलंद हैं। NCP के शरद पवार ने अब विधानसभा चुनाव की तैयारियां तेज कर दी हैं। लोकसभा में ajit pawar के गुट को झटका, महायुति में अजीत दादा के अलग थलग पड़ते हुए देखते हुए विधायक भी अब हटने की तैयारी में।
शरद पवार ने सांकेतिक बयान देते हुए कहा है कि सभी विधायकों की घर वापसी के वो विरोधी नहीं हैं, यानी चुनाव से पहले बड़ा खेल होगा और चाणक्य ने, चुनावी चाणक्य ने इसके संकेत दे दिए हैं। शरद पवार को यूं ही नहीं चाणक्य कहा जाता है। हाल ही में शरद गुट के, शरद पवार गुट ने अजीत पवार के NCP के कुछ लोगों से संपर्क होने का भी दावा किया था। आपको याद होगा तो बीते कुछ दिनों से शरद पवार ने भी चुप्पी साध रखी थी, लेकिन अब वो भी बोलते दिखाई पड़े हैं। उन्होंने कहा कि जिन नेताओं से पार्टी की मदद होगी, पार्टी में काम आने वाले कार्यकर्ताओं का हौसला बढ़ेगा, ऐसे लोगों का स्वागत है, कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन जिन लोगों ने पार्टी में रहने के बाद, पार्टी से लाभ लेने के बाद उसे नुकसान पहुंचाया है, उन लोगों के बारे में पार्टी के नेताओं से राय ली जाएगी। शरद पवार का यह बयान तब ज्यादा अहम हो जाता है जब विधानसभा चुनाव में कुछ ही वक्त बचा हो। अजीत पवार गुट के कई विधायक घर वापसी चाहते हैं। खबरों के मुताबिक अजीत गुट के कई विधायक शरद पवार के नेता, शरद पवार के जो पार्टी के नेता हैं, उनसे संपर्क में भी हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो तभी पता चलेगा जब इस खेमे से उस खेमे में बदलाव होगा। लेकिन हाँ, निश्चित तौर पर यह बात कही जा सकती है कि फिलहाल जो स्थिति इस वक्त दिखाई पड़ रही है, NCP या यूं कहें कि शरद पवार की पार्टी अब जैसे लोकसभा में मान गई थी वैसे विधानसभा में सीटों पर नहीं मानेगी, ये तो तय है। इसके संकेत खुद NCP प्रमुख शरद पवार दे चुके हैं और उनके साथ बैठक में शामिल तमाम नेता भी। यानी महाविकास अघाड़ी में जरूर अब शरद पवार, जिन्हें चुनावी चाणक्य कहा जाता है, वो अब दमखम के साथ नजर आएंगे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।